अगेन विल्कम ये ओल गाइज इंटो माच चानल हैक्सब्रेंड सेंटेंस हम स्टाट करते हैं विदाउट वेस्टिंगा टाइम फर्स सेंटेंस हमारा होगा उसे कुछ फल लाने के लिए बजार भेजा गया था मतलब ये बीत हुए कल की बात है तो इसको हम सेंटेंस बनाएंगे He was sent to the market to bring some fruits He was sent to the market to bring some fruits नेक्स सेंटेंस हमारा होगा चलो स्टेडियम चलते हैं हम बार बार बोलते हैं ये सेंटेंस इस्तामाल करते हैं चलो सिनेमा चलते हैं चलो स्टेडियम चलते हैं चलो मार्केट चलते हैं इस type के sentences हम बनाएंगे, चलो stadium चलते हैं, let's go to the stadium, let's go to, ये same होंगा उसके कि कोई भी आप चीज लगा दो, stadium, bank, playground, जो भी लगाने आप लगा सकते हो, third sentence हमरा होगा, हमें इस गर्मी में किसी hill station की यात्रा करनी चाहिए, है ना हम बार बार सुझाओ देते हैं, एक दुछरे को हम सला देते हैं, कि हमें इस गर्मी में किसी hill station की यात्रा करनी चाहिए, we should visit a hill station this summer, इस टाप से sentence हमारा बन जाएगा, next sentence की तरफ हम बढ़ते हैं, next sentence हमारा हो गया, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि आपके पिता का नाम क्या है, कोई हमें पूछता है, इस तरीके से वो, English में पूछेगा, could you tell me what your father's name is, या फिर what your father's name ही, इसके बदले ये बोल सकते हो, could you tell me what is your father's name, इस तरीके से भी आप बोल सकते हो, दोनों का दोनों सही है, next sentence की तरफ हम बढ़ते हैं, next sentence है, सिख्षक ने मुझे कार्याले से अपना डस्टर लाने के लिए कहा, बहुत असान सेंटेंस है, बहुत इजी तरीके से बनेगा, इसको हम बनाएंगे, the teacher asked me to bring his duster from the office, the teacher asked me, ask नहीं बोलोगा, आप asked बोलोगा, के silent होंगा, the teacher asked me to bring his duster from the office, next sentence, sentence है, हमारे अंग्रेजी सिख्षक बोर्ड पर लिखने के लिए, विभिन रंगों के मार्करों का उप्यों करते हैं, मार्कर मतलब अलग-अलग कलर के पेन का इस्तमाल करते हैं, तो इसका English बहुत आसान तरीके से बनेगा, और English teacher uses different color markers to write on the board, वापस एक पर पढ़ो, और English teacher uses different color markers to write on the board, इंग्लीश बहुत ही है, इंपोर्टन जो मैं sentence बढ़ा रहा हूँ है, इंग्लीश वाले, बहुत ही इंपोर्टन और डिफिकल्ट है, मगर सबसे आधा इस्तमाल किये जाने वाला sentence है ये, next sentence, next sentence है हमारा, मेरे कार्याले में एक बड़ा सा white board है, I have a large white board in my office, I have a large white board in my office, उसके बाद, next sentence, मेरे बैग में छे अलग अलग रंग के पेन है, I have six different color paints in my bag, I have six different color paints in my bag, समझे रहों, ये color के color वाले जो paint है, इसके बदले कुछ और बोल सकते हो, I have six different books in my bag, color paint के बदले कुछ और भी डाल सकते हो, sentence सेम होगा, इसी तरीके से बनेगा, अंदर वाली चीजे बस change होगी, next sentence, क्रिपया अब एक glass गरम पानी लेकर आए, क्रिपया अब एक glass गरम पानी लेकर आए, तो इस तरीके साब बोलोगे इसको इंग्लिश में, please bring a glass of warm water now, last sentence, अब क्या लेना चाहोगे, चाय या कॉफी, हम बहुत बार अपने दोस्त को पुछते हैं, जब उसको हम पार्टी देने जाते हैं, तो उसको हम पूछेंगे सबसे पहले हैं, फिर कोई भी मेमान जब घर में आता है, तो उसको हम पूछ सकते हैं, अब क्या लाना चाहोगे, चाय या कॉफी, what would you like to have, tea और कॉफी, इस तरीके से यह sentence हमारा बन जाएगा, गाईज, तो हमारा sentence आज के हमारे खतम हुए, नए लोग subscribe कर दो, जो पहले से ही subscribe कर चुके हैं, like करो, comment करो, share करो, thank you so much guys, see you in the next video,